अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, welcome to the show BAAT KAROBAR KI। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, मार्केट की बात करेंगे स्टार्टिंग ऑफ द डे। आज भी हम देख रहे हैं कि मार्केट में मंडे के दिन और थोड़ा सा डिक्लाइनिंग नोट देखा गया है। व्हाट्सएवर हम कहिए कह सकते हैं कि आने वाले दिनों में ये कंसोलिडेशन एक ज़बरदस्त जो है वो आ, हम कह सकते हैं कि एक स्टेगनेंट पोजीशन में आ जाएगी। आज के दिन 78,600 अबव जो है वो मार्केट में क्लोजर रहा, साथ साथ जो है वो 282 पॉइंट्स का डिक्लाइन देखा गया। ओवरऑल मार्केट के सेंटिमेंट्स जो है वो थोड़ा सा कॉशियस एंड ड्राइनेस की तरफ आज के दिन नजर आए क्योंकि फर्स्ट डे था, लेकिन कह सकते हैं कि मार्केट में ये स्टेगनेंट पोजीशन के के बाद जो है वो बेहतरी आ सकती है और फाइनली जो एक प्राइस अर्निंग मल्टीपल का इम्पैक्ट है वो हम विटनेस करेंगे जो इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेशन होगी। नेक्स्टली हमारे पास की पॉलिसी रेट की अनाउंसमेंट है ट्वेल्थ ऑफ सितंबर यानी कि फ्राइडे के दिन। तो इस वीक का आगाज़ जो हुआ है वो इस एंटिसिपेशन के साथ हुआ है कि अब पॉलिसी रेट की अनाउंसमेंट होगी और यकीनन इस बात की भी एक काफ़ी वसूख के साथ तमाम एनालिस्ट और तमाम बिजनेस कम्युनिटी इस चीज़ का वेट कर रही है कि यकीनन कुछ ना कुछ रेट कट होगा, कुछ ना कुछ एक ईज़ ऑफ दिया जाएगा। कुछ का कहना है कि वन फिफ्टी बिप्स और कुछ का कहना है कि 250 बिप्स हो सकते हैं। अच्छा, 250 बिप्स जो है वो बिज़नेस कम्युनिटी है जो डिमांड करते हुए दिखाई दे रही है। तो वो लोग जो कि काफ़ी अरसे से वेट कर रहे हैं कि उनको कुछ ना कुछ एक रिलीफ चाहिए इन द मीन के उधार जो है वो सस्ता हो जाए और किसी तरीके से अपने बिजनेसेस प्रमोट कर सकें। तो आज हम ये डिटेल बात करेंगे कि जो पॉलिसी इम्पैक्ट होगा इस वीक के स्टार्ट से मार्केट के अंदर, इकोनॉमी के अंदर, तमाम नंबर्स के अंदर एक एंटिसिपेशन तो देखी जा रही है और वो हमें मार्केट के अंदर भी दिखाई दे रहा है, लेकिन जो एक व्हाटसोएवर अमाउंट जो जब भी ये कट होगा बिप्स तो फिर कितना ज़्यादा जो है वो आने वाले दिनों में इसका इम्पैक्ट आएगा। आज हम ये डिटेल बात करेंगे, साथ साथ बिजनेसेस एग्जीबिशन के हवाले से बात करें। बिजनेसेस एग्जीबिशन आपको याद होगा लास्ट जो मंथ था उसमें चाइना के अंदर एग्जीबिशन की गई थी पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स की, और उससे पहले आफ्टर टू वीक्स पाकिस्तान में फूड जो है वो एग्जीबिशन की गई थी। फिर लेटर नियर कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ एग्जीबिशन पॉइंट ऑफ व्यू से मार्केटिंग जॉनरा को टच करने की कोशिशें की जा रही हैं। ये कोशिशें कितना ज़्यादा रंग लाएंगी, इसका क्या इम्पैक्ट है, वो हम वाज़े तौर पे एक्सपोर्ट के नंबर्स में देख रहे हैं। वो हम देख रहे हैं कि हमारे पास न्यू प्रोडक्ट्स, न्यू जो वेंचर्स हैं वो ओपन हो रहे हैं। तो आज हम इसके ऊपर भी डिटेल बात करेंगे, इकोनॉमिक परफॉर्मेंस को भी डिस्कस करेंगे। We have a very exclusive panel, हमें ज्वाइन किया है आमिर वहीद साहब ने, आप फाइनेंशियल एनालिस्ट हैं, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो. और अब से कुछ देर बाद हमें मोहम्मद शकील मुनीर साहब भी ज्वाइन करेंगे, आप फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं इस्लामाबाद चेंबर ऑफ कॉमर्स के, और साथ साथ मोहम्मद खुर्शीद बरलास साहब भी हमें अभी ज्वाइन करेंगे, वो हैं founder chairman Pakistan association of exhibition industry. तो मैं प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करूंगी आमिर वहीद साहब से और उनसे पूछूंगी, आमिर साहब, इकोनॉमिक परफॉर्मेंस की बात हो रही है, ये आज का दिन है, मंडे का दिन है, किक ऑफ हुआ है और यहाँ पे एंटिसिपेशन देखी जा रही है कि जो फ्राइडे को पॉलिसी रेट अनाउंस होगा। क्या लगता है आपको?
देखिए, जितना पॉलिसी रेट कम होगा, मिसाल के तौर पे जितना बैंक इंटरेस्ट रेट डाउन होगा, उतना ही जो है ना बिज़नेस की ग्रोथ ज़्यादा होगी, बिज़नेस फ्लोरिश करेगा, बिज़नेस ग्रो करेगा।
हम्म।
क्योंकि उधार, जैसे आप कह रही थी कि उधार लेके हम कब तक जो है ज़्यादा ज़्यादा रेट पे उधार लेके तो हम कब तक बिज़नेस को चला सकते हैं। देखिए ना, बाईस तेईस परसेंट पे आप पिछले दिनों बैंक इंटरेस्ट रेट चल रहा था आपका, तो अब आपका समझ लें अब अठारह पे या सत्रह पे, हम तो चाहते हैं कि पंद्रह एटलीस्ट आ जाए, तो पंद्रह तो वैसे नहीं आएगा, मुमकिन नहीं है।
जी।
आस्ता आस्ता उसको मेरे ख्याल स्लो डाउन करेंगे, नीचे लेके आएंगे, क्योंकि जितना डाउन होगा उसमें हमारे सरकार के भी नंबर्स डाउन हो गए, उनको भी बॉरोइंग उनको बिल्कुल बॉरोइंग उनकी उतनी कम होती जाएगी, उनके उतने बोझ कम होता जाएगा, तो एक सरकार को भी फ़ायदा है और आम पब्लिक को भी फ़ायदा है, और इससे बिज़नेस की ग्रोथ बहुत ज़्यादा हो सकती है, बिज़नेस बढ़ेगा, आपकी एक्सपोर्ट बढ़ेंगी, आपके जो लोकल बिजनेस है, जो लोकल है, वो भी बहुत ज़्यादा उसकी ग्रोथ होगी, क्योंकि पहले जितना इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होता है इकॉनमी उतनी स्लो डाउन हो जाती है उससे।
क्योंकि बोरोवर्स तो देखा जाए तो गवर्नमेंट भी है। हम्म। हम्म। अच्छा, ये एक फॉर्मूला होता है, जब हम देखते हैं कि इन्फ्लेशन जो है वो शूट करती है तो उस वक्त इंटरनेशनली ये एक्सरसाइज विटनेस की जाती है कि हम वहाँ पे आपका पॉलिसी रेट बढ़ा दिया जाता है, जिसकी वजह से वो तरीके से जो है वो तमाम चीज़ें बेटर हो जाती हैं।
तो बेटर हो जाती है।
लेकिन हमारे यहाँ थोड़ा सा डॉक्यूमेंटेड अनडॉक्यूमेंटेड के गेम्स के अंदर थोड़ा सा यहाँ पे हम आके स्टक हो जाते हैं। तो आप क्या समझते हैं कि अभी तो हमारे पास इन्फ्लेशन भी 9.5 परसेंट पे, अभी हमारे पास चीज़ें भी बेहतरी की तरफ हैं, तो क्या वजह है कि अब हम थोड़ा सा, क्या ये जो नया फिस्कल ईयर है ये हमारे लिए मज़ीद अपॉर्चुनिटीज़ लाएगा?
जी जी जी। असल में मैडम हमारी जो इकॉनमी है आपको पता है ज़्यादातर इसमें कैश इकॉनमी बहुत ज़्यादा है, ब्लैक जो ग्रे एरिया है इसमें बहुत ज़्यादा है हमारा मार्केट का, तो उसको हमें कर्टेल करने की ज़रूरत है इस वक्त ना।
हम्म।
अभी हम ये करते हैं कि हम फाइलर और नॉन फाइलर का हर जगह पे हमने इम्पैक्ट डाला होता है। हमारे मुल्क में मैं ये समझता हूँ कि नॉन फाइलर का कंसेप्ट होना ही नहीं चाहिए, टोटल फाइलर का कंसेप्ट होना चाहिए।
हम्म।
कोई भी बिज़नेस करना फाइलर हो तो बिज़नेस कर सके, अदरवाइज़ वो बिज़नेस कर ही ना सके। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि हम जब नॉन फाइलर जी जी सारे फाइलर होते हैं
तमाम चेम्बर्स के जो मेंबर्स बनते हैं वो सब फाइलर होते हैं, तमाम जो एसोसिएशन के मेंबर बनते हैं वो फाइलर होते हैं।
जी बिल्कुल ऐसी है। देखिए वो सारे फाइलर होते हैं। उसके अलावा ये ये देखें कि अगर वो फाइलर नहीं है, जो हमारे समय एक दो दुकानदार बैठे, एक फाइलर है एक नॉन फाइलर है, फाइलर ने सारी कंप्लायंस करनी है, उसने विदहोल्डिंग टैक्स भी काटना है, उसने हर तरीका कार करना है, उसने सेल्स टैक्स भी करना है, एट बी भी करना है।
जी जी जी।
उसके साथ वो जो बैठा है वो नॉन फाइलर वो ढाई परसेंट देगा, उसका तो फुल एंड फाइनल हो गया, उसने ना कोई टैक्स देना ना कुछ करना ना फर्दर टैक्स देना ना इनकम टैक्स देना, कोई चीज़ उसने नहीं करनी। तो हम नॉन फाइलर बिजनेस को प्रमोट कर रहे होते हैं।
तो ये ये कंसर्न तो ये कंसर्न तो फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने पहले ही दे दिया था, जब आपको याद होगा बजट के बाद एक जो पोस्ट बजट स्पीच थी।
जी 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 बिल्कुल।
तो वहीद साहब, अब आपको क्या लगता है कि अब हमारे पास जब पॉलिसी रेट भी एक एक आइडियल हम कह सकते हैं कि वे में आने वाला है और ऑल दो सिंगल डिजिट में it takes so much time but पंद्रह परसेंट आने में तो यकीनन दो से तीन पॉलिसी अनाउंसमेंट काफ़ी हैं।
जी जी। देखिए अभी मेरा मैं ये समझता हूँ कि अगले तीन से चार महीने में हो सकता है क्योंकि बजट के फौरी बाद अब ये दूसरा आपकी पॉलिसी रेट आ रही है विद इन आप समझ लें थ्री मंथ्स एक क्वार्टर के अंदर अंदर आप आ गए हैं तो दूसरे क्वार्टर में अगर फिर दो तीन परसेंट होगा तो नेक्स्ट नेक्स्ट जो फाइनेंशियल ईयर आने से पहले मैं ये समझता हूँ कि पंद्रह परसेंट हो सकता है ये।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म। हम्म। पंद्रह परसेंट पे आएगी तो क्या फाइनेंसिंग के जो इश्यूज थे अभी जो बिजनेसेस काफ़ी you know hot water dive कर रहे थे तो क्या ये चीज़ बेहतर हो जाएंगी?
जी जी। देखिए बिज़नेस चलना शुरू हो जाएगा। आप बीस परसेंट पे बाईस परसेंट पे लेके आप बिज़नेस की ग्रोथ नहीं कर सकते।
सर अब तो साढ़े उन्नीस है हाँ।
नहीं बीस बाईस परसेंट पे लेके चले।
बाईस परसेंट हुआ एक साल तक रहा।
देखिए साढ़े उन्नीस तो अपेरेंटली नहीं होता ना साढ़े उन्नीस पे आप काइबर लगाते हैं काइबर लगाते हैं फिर उसके ऊपर आप और अदर फर्दर आपके स्प्रेड लगाते हैं फिर आपकी इंश्योरेंस होती है वो तो चौबीस पच्चीस परसेंट पे पहुंच जाता है।
काइबोर भी है हाँ। स्प्रेड लगाते हैं। अच्छा अभी अगर let's say अगर 150 बिप्स कम कर दिए जाते हैं तो वो तो यही होगा कि वो एक क्यू में आ रहे हैं कंसेक्यूटिव हो रहे हैं।
ठीक है ना क्यू में आगे जी अठारह परसेंट हो जाएगा फिर एक डेढ़ महीने दो महीने में फिर एक डेढ़ तो फिर ठीक है जो सत्रह परसेंट हो जाए फिर भी बेटर है।
हाँ। और अगर 250 बिप्स हो जाए फोरकास्ट
देखें आपकी जो कंस्ट्रक्शन सेक्टर है बिल्कुल रुका हुआ है इस वक्त बिल्कुल ख़त्म है।
हम्म।
आपकी जो स्टील सेक्टर है आपका जो ठीक है वो बोरोइंग पे चलते हैं आपका सीमेंट है आपके बेशुमार जो उसके साथ जो अलाइड इंडस्ट्रीज़ हैं वो सारी रुकी हुई हैं।
क्योंकि वो तो बोरोइंग पे चलते हैं ज़्यादातर।
अगर वो आप ये इंटरेस्ट रेट कम करेंगे तो कंस्ट्रक्शन में लोग पैसा लगाना शुरू करेंगे।
हम्म हम्म।
अब तो बैंक में पैसे रखते हैं उनको बीस परसेंट अठारह परसेंट मिल रहा होता है बैंक में रख के तो वो क्यों आप वो कोई प्रॉपर्टी खरीदेंगे उसको रेंट पे करेंगे। फिर एक और नई चीज़ जो सेवन सेवन ई वाला जो चक्कर है सेवन एफ वाला चक्कर है उस चक्कर में भी वो एक से ज़्यादा प्रॉपर्टी रखेंगे या फिर कंपनी के नाम प्रॉपर्टी को रखें तो इस तरह की चीज़ें हैं इसमें।
जी। ई एंड सेवन एफ लोगों ने तो बहुत सोल्यूशन निकाल लिए हैं किसी के कुछ के किसी एम्प्लॉयज़ के नाम नहीं you are very right ये होना चाहिए लेकिन फाइलर भी ऑल दो बनना चाहिए।
जी जी। जी। जी जी फाइलर बनना चाहिए। मैं ये करता हूँ समझता हूँ कि मुल्क फाइलर बने और मुल्क में अपनी जो है वो तरक्की में मुल्क की तरक्की में अपना हिस्सा डाले हर बंदे को चाहिए।
अच्छा आमिर वहीद साहब एक तरफ हम देखते हैं कि फाइलिंग का एक इशू था ऑफ कोर्स थोड़ा सा डिफ़िकल्ट था। अब ये मंथ जो सितंबर है इसके अंदर IMF programme you know executive जो एक अप्रूवल है वो आनी है।
जी जी।
Staff level agreement although it is already approved तो अब आपको क्या लगता है कि इसी मंथ के अंदर पॉलिसी अनाउंसमेंट भी अभी आ रही है इसी मंथ के अंदर हमारे पास जो टैक्स की फाइलिंग की डेट है वो भी होनी है तो lot of back to back events are held in this month.
जी जी। मेरा ख्याल जो आईएमएफ है वो शायद अक्टूबर तक चला जाएगा सितंबर में शायद ना हो कुछ कुछ चीज़ों की वजह से कि पाकिस्तान को फर्दर जो गारंटीज़ लेनी है दूसरे मुल्कों से चाइना से या सऊदीया से यूएई से, वो एक आध महीना उसमें लग सकता है, तो अक्टूबर तक वो चले जाएंगे।
हम्म। जी जी जी।
सब सितंबर में भी इस दफ़ा उन्होंने एक नई जो चीज़ बनाई है कि जो लेट रिटर्न फाइल करेगा उसको बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे।
हम्म।
ये भी एक अच्छी पॉलिसी, लेट फाइलर को भी जो है ना वो थोड़ा सा प्रॉब्लम आएगी।
सर लेट फाइलर को भी थोड़ा सा
तो अच्छी बात है, इस महीने में ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू इकट्ठा हो जाएगा और फिर हमें वो मौका मिलेगा कि फर्दर पाकिस्तान का पैसा कहाँ पे यूटिलाइज़ करना है। तो ये भी एक अच्छा साइन होता है, मैं तो ये समझता हूँ कि ये अच्छा साइन।
और इस बार आपको क्या एक्सपेक्टेशन है, क्या फाइलिंग की डेट को आगे बढ़ाया जाएगा एज़ पर पास्ट एक्सरसाइजेस?
मेरा मैं मुझे नहीं नहीं अगर उन्होंने as as a policy announcement की हुई है कि हम डेट एक्सटेंड नहीं करेंगे, जो भी तीस सितंबर है, तो मेरा ख्याल इसमें लोग मैक्सिमम जमा करा देंगे।
और मे बी अगर 30 सितंबर तक हो तो बाद में जो लोग फॉल करें तो फिर वो
वो फिर वो उनको बेनिफिट नहीं मिलेंगे। किसी ने कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करानी, लेट फाइलर कराएं, किसी ने कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करानी उसको फिर वो नॉन फाइलर का, इस तरह काफ़ी चीज़ें।
उनको मे बी वो लेट फाइलर कहलाएं। हाँ।
देखें, कुछ चीज़ें जो अच्छी हैं वो एफ बी आर की उसको अच्छा कहना चाहिए, कुछ चीज़ें जो बुरी हैं उनको बुरा कहना चाहिए और उस पर उनको रिव्यू करना चाहिए, देखना चाहिए कि लोगों को आसानियाँ दे, वाई लोगों क्यों नहीं लोग आते, टैक्स क्यों नहीं पे करते।
हम्म। हम्म जी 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 बिल्कुल।
इसकी भी एक पीछे, इसके पीछे भी बहुत बड़ी लॉजिक है। जो टैक्स पे कर रहा होता है वो फिर इबरत का निशान बनता है पाकिस्तान में। तो यही आज हालात है, जो भी टैक्स देता है वो
नहीं, ऐसा भी नहीं है कि इबरत का, लेकिन एटलीस्ट आपको थोड़ा सा ये है कि स्ट्रेट अवे थोड़ा सा देना पड़ेगा, अपनी सारी चीज़ें जो है वो पूरी करना पड़ेगी।
नहीं नहीं देखें जो टैक्स देता है तो वो
इसीलिए एफ बी आर के चेयरमैन साहब को भी चेंज किया गया था।
जी जी जी
आपको पता है काफ़ी सारी तब्दीलियाँ हुई, फिर डिजिटलाइजेशन की बात हो रही है।
देखें चीज़ें जितनी अच्छी होंगी, सीधी होंगी, आसान होंगी, उतना फाइलर जो है उसका भी फ़ायदा होगा। टैक्स की देखें आपके जितने रिफंड है उसकी एडजस्टमेंट होनी चाहिए, वो नहीं हो रही।
हम्म।
अरबों रुपए लोगों के एडजस्टमेंट्स हैं, एक्सपोर्टर्स के जो है ना पैसे ब्लॉक हैं, जो बिजनेस जितने देखें ना उनकी प्रिंसिपल रिफंड प्रिंसिपल अमाउंट्स उनकी स्टक है।
आप रिफंड अमाउंट की बात कर रहे हैं,
अगर आप यही डिजिटल सिस्टम कर देंगे हर बंदे को आसानी होगी, वो टैक्स भी सही तरीके से प्रॉपर फिर देगा ना, अदरवाइज उसके पैसे स्टक होते जाएंगे, वो टैक्स कैसे देगा।
राइट।
हाँ,
तो आप समझते हैं कि जो रिफंडेबल जो बिजनेस कम्युनिटी का है वो देते हैं,
वो एटलीस्ट उनको कम से कम दस पंद्रह बीस परसेंट तो देना शुरू कर देना, तो चार पाँच साल में उनको दे दें। हर साल दस पंद्रह परसेंट बीस परसेंट पच्चीस परसेंट देते हैं तो चार साल में अगले एडजस्टमेंट हो जाएंगे लोगों को, या कुछ उनको अच्छा बेनिफिट।
नहीं तो वो फिर वो कह देंगे ना उनकी फाइलिंग का वही कटवा दें इस साल जो है वो उनको टैक्स के हवाले से।
<laughs> तो जी जी
नहीं नहीं सर देखें, ऑफ कोर्स ये तो है बात कि जब जब आप कोई भी डिमांड कर रहे होते हैं, कोई काम कर रहे होते हैं, तो उसमें कुछ ना कुछ बीच का रास्ता तो निकालना ही चाहिए।
जी जी हाँ जी, बीच का देखें ना, आपके कहीं पैसे फंस जाते हैं मसाला मार्केट में कहीं किसी के,
लेकिन हम्म लेकिन गवर्नमेंट को भी तो पैसे चाहिए ना। अभी गवर्नमेंट के किटी में भी तो कितने सारे चैलेंजेस हैं, आप ये भी तो देखें बैक टू बैक।
देखें देखिए गवर्नमेंट को देखें और एवेन्यूज तलाश करने हैं। पहले तो हम पांच सेक्टर्स को एक्सपोर्ट में लेके बैठे हुए थे, अब और आईटी बीच में आ गया और सेक्टर्स आ गए।
हम्म। हम्म।
अब उन सेक्टर्स को आप देखें, हमारा एग्रीकल्चर बहुत बड़ा सेक्टर है, उसकी वैल्यू एडिशन पे हम लोग आए, उसकी वैल्यू एडिशन से हम एक्सपोर्ट करें तो हम बहुत
और एग्रीकल्चर पे बाय the way एक बेनिफिट ये भी हुआ कि इस बार एक बम्पर क्रॉप्स हुई हैं, चाहे वो वीट की बात करें, कॉटन की बात करें, राइस की, शुगर की।
जी जी कॉटन की, शुगर की करें, तो सारी हमारी ये अच्छी एक अच्छा साइन है ना, ये हमारे मुल्क में क्रॉप्स हो रही हैं, और लेकिन क्रॉप्स को बैलेंस भी करें कि जो हमारी जो ज़्यादा सरप्लस हैं, कोई चीज़ बाहर से इंपोर्ट करें, एडिबल ऑयल कि जितनी प्रोडक्ट्स हम बाहर से मंगा रहे हैं, सारी तकरीबन 90 परसेंट हम बाहर से मंगा रहे हैं, तो पाकिस्तान में उसकी ग्रोइंग करें।
हम्म। अच्छा।
हमारी कितनी बड़ी कोस्टल बेल्ट है, वहाँ पे हम पाम ट्रीज़ लगा सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं पाकिस्तान के लिए।
हम्म।
अगर हम हमारी विल हो तो हम बहुत कुछ कर सकते हैं।
अच्छा, एग्रीकल्चर के अंदर जो अभी फूड एक्सपोर्ट हुई, अभी फूड एक्सपोर्ट एक एग्रो जो हम कह सकते हैं कि एग्जीबिशन की गई एक्सपोर्ट को बूस्ट अप करने के लिए, आमिर भाई साहब आपने देखा उसमें कितना चेंज ओवर आया, चाहे वो हम राइस के हवाले से बात करें या वीट के ही हवाले से बात करें।
हम्म। जी जी जी। देखिए राइस है, वीट है, जैसे हमारी बिस्किट्स हैं, टॉफ़ीज़ हैं, बेशुमार फूड प्रोडक्ट्स बेशुमार होती हैं पाकिस्तान में बनती हैं, तो उस पर हम काम कर सकते हैं, उस पर हम उसको एक्सपोर्ट को बढ़ा सकते हैं। तो, तो हम कहते हैं वो जो दिखता है वो बिकता है। कोई एग्जीबिशन हम ज़्यादा से ज़्यादा एग्जीबिशन लगाएं, जैसे अभी चाइना में हुई है, पाकिस्तान ने मुश्किल जगह कई जगहों पे उन्होंने एग्जीबिशंस लगाई हैं। तो मेरा ख्याल है जितना हम एग्जीबिशन ज़्यादा से ज़्यादा लगाएंगे, अपनी प्रोडक्ट्स को मार्केट करेंगे, उतना अच्छा हम जो है एक्सपोर्ट में इजाफा भी कर सकते हैं।
अच्छा आमिर वहीद साहब, अगर हम थोड़ा सा ये देखें कि हमारे पास एवेन्यूज़ और ऑप्शंस जो हैं वो हमारी बिज़नेस कम्युनिटी ढूंढ लेती है, चाहे हम गल्फ़ कंट्रीज़ को टारगेट करें तो यहाँ पे फूड सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी कंसर्न पाए जाते हैं।
जी
ये चाहते हैं कि हमारे मुल्क में थ्रू एस I F C और थ्रू जो है वो फूड सिक्योरिटी कुछ ना कुछ करें।
जी जी
ये चाहते हैं कि हमारी जो फूड की जो नीड है वो सारी फुलफिल पाकिस्तान से हो। तो हमारे पास कितनी बड़ी मार्केट आती है। दूसरा एक हमारे पास ऑप्शन ये भी है कि जितना आपने देखा है कि चाइना एंड अमेरिका थोड़ा सा इस चीज़ में ये लोग अपने रेगुलेटरी ड्यूटी वॉर आपको याद होगा एक वक्त से चली आ रही है अब तक, और अब वो चाह रहे हैं कि जो बड़ी कंपनीज है सारी वो चाइना से निकल के कहीं और आ जाएं।
जी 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 कहीं और आ जाएं।
तो पाकिस्तान के पास कितना मार्जिन है कि पाकिस्तान उसको ख़ास कर जो एक पंजाब का एरिया है कुछ जो जिसमें बड़ी एक लुक्रेटिव सी इंफ्रास्ट्रक्चर बनी है, तो वहाँ पे कितना हम उनको सीक कर सकते हैं?
असल में मसला ये है कि सबसे पहले चाइना की बात मैं सेकंड फेज़ में आपसे करता हूँ। सबसे पहले जो हमारा लोकल बिजनेसमैन है ना, उसको हमें एतमाद देने की ज़रूरत है।
हम्म।
जब हम उसको एतमाद देंगे तो बाहर से हर बंदा आके पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करेगा।
अच्छा।
एक तो ये उसको एतमाद दें। लोगों के पास पैसा पैसा है लेकिन उनको लगाने का तरीका नहीं पता।
हम्म।
राइट प्लेस पे राइट जगह पे पैसा नहीं लगाते लोग। जैसे कि जी लोग पहले सीएनजी स्टेशन लगे थे, पहले एक रोड पे एक लगा तो वहाँ पे अब दस सीएनजी स्टेशन लग गए। बाद में देखें हमारी गैस का क्या हाल हुआ, सीएनजी सेक्टर का क्या हाल हुआ, अरबों की इन्वेस्टमेंट जो है वो बिल्कुल ज़ीरो होगी। इसी तरह फ्लावर इंडस्ट्री में लोगों ने लगाना शुरू किया और इसी तरह लोग जो है ना वो देखा देखी एक दूसरे पे बिज़नेस करते हैं। तो हमें लोगों को गाइड करने की ज़रूरत है, हमारे जो बी हैं हमारे जो उनको वो लोगों को गाइड करने की ज़रूरत है कि आप इस जगह पे इन्वेस्टमेंट करें, जैसे agriculture S I F S F C के तहत हो रहा है, और बेशुमार चीज़ें हैं, I T की चीज़ें हैं, फिर टेक्सटाइल में है, उसके अलावा आपकी जो एग्रीकल्चर में वैल्यू एडिशन है, वैल्यू एडिशन पे बिल्कुल काम नहीं करते हम लोग, तो उस पर काम करने।
अच्छा, वैल्यू एडिशन के ऊपर तो ये तो अब हम पूरी दुनिया भर में देख रहे हैं कि हमारे पास जैसे let's see we can talk about textile sector, textile sector में कितनी बड़ी बड़ी ब्रांड्स हैं, उन ब्रांड्स का सारा जो एक मैन्युफैक्चरिंग है वो पाकिस्तान से होती है और उसमें वो प्राइस टैग तक लगा के देते हैं, लेकिन वहाँ से फिर माल वहाँ चला जाता है और उस ब्रांड की वजह से वो कॉस्ट बहुत ही अगर बिल्कुल हम कह सकते हैं कि चीप उसमें हो, लेकिन वो बिकता अपने एक लेवल के मुताबिक है।
ji ji. जी। जी पाकिस्तान में बिल्कुल ऐसे। जी बिल्कुल। वो अपने देखें एक डॉलर की चीज़ वो हंड्रेड डॉलर में बेच रहे होते हैं या दस डॉलर की चीज़ को बेच रहे होते हैं तो वो अपनी चीज़ को वैल्यू ऐड करके बेच रहे हैं।
एग्जैक्टली, या थ्री डॉलर्स की चीज़ आप कह सकते हैं कि हंड्रेड डॉलर
तो हम भी पाकिस्तान में ब्रांड्स पे जाएँ।
नहीं तो वो जा तो बिल्कुल पाकिस्तान से पैक होके रहा है, बस वो जाके सिर्फ स्टोर्स में ही है।
देखें वो स्टोर्स में हम पाकिस्तान में अपने ब्रांड्स भी बनाएं ना, ठीक है, ब्रांड्स पे काम करें।
एग्जैक्टली, हाँ।
वैल्यू एडिशन तो इसी को कहते हैं ना कि हम उसकी वैल्यू ऐड करें। और इसी तरह आप चाइना की बात कर रही थी कि चाइना पाकिस्तान में आके इंडस्ट्री लगाए।
हम्म
देखिए इंडस्ट्री बिल्कुल लग सकती है, लेकिन उसकी एक बड़ी सबसे सबसे बड़ी एक इशू हमारा है वो यूटिलिटी है।
हम्म
यूटिलिटीज़ जब तक हम कम्पिटिटिव नहीं करेंगे, लोगों को टैक्स बेनिफिट नहीं देंगे, आपके हमसाया ममालिक आप करीब तरीन चले जाएँ वो दस दस पंद्रह पंद्रह बीस बीस साल का टैक्स बेनिफिट दे रहे हैं, करीब चले जाएँ ओमान चले जाएँ पच्चीस साल का टैक्स बेनिफिट है, तो लोग पाकिस्तान क्यों आएंगे महंगी बिजली के साथ?
जी,
और
तो आप चाहते हैं कि जो हमारे एक्सपोर्ट सेक्टर है इसको टैक्सेस के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ रिलीफ मिले,
देखें हमारी वहाँ पे जो कोस्टल बेल्ट है वहाँ पे ऐसा कोई एक्सपोर्ट से रिलेटेड बन जाना चाहिए।
क्योंकि एफटीआर के हवाले से काफ़ी एक इश्यूज पाए जाते हैं।
जी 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 बिल्कुल, वहाँ पे आप ऐसी चीज़ बनाएं, वहीं बने, वहीं प्रोडक्ट बन के वहीं से एक्सपोर्ट हो जाए।
हम्म
वहीं पे अगर बाहर से चीज़ रॉ मटेरियल भी आना है वहीं आए, वो ड्यूटी फ्री आए, वो एक्सपोर्ट हो जाए। तो इस तरह की चीज़ें हम करेंगे तो हम हम हमारे ज़्यादातर अच्छी जल्दी तरीके से हम तरक्की करेंगे। और हमारा ये जो ट्रेड डेफिसिट है और हमें हर हर वक्त लोगों से एक एक अरब डॉलर मांगने पड़ते हैं, वही हम बिज़नेस करें।
नहीं आमिर भाई साहब देखें, ये तो ऑप्शन है ना कि हमारे पास कि हम अपना जितना बिजनेस हमारे पास आएगा ना जितने कंट्रीज से, वो हमें फिर लोन की रीपेमेंट, उसके इंटरेस्ट, उसकी जो आगे की जो उसकी शराइत होती हैं वो बहुत मुश्किल होती हैं।
जी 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 बिल्कुल ऐसे।
लेकिन अगर यही चीज़ हमारे पास बिजनेस के थ्रू आ जाएगी तो ये हमारे लिए विन विन सिचुएशन है।
हाँ देखिए हमारे लिए विन विन सिचुएशन होगी ना। हम हमारे पास पैसा आएगा और पैसे को हम अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ करेंगे, फिर हमारी डेवलपमेंट भी होगी और लोगों को, आम लोगों को रिलीफ भी मिलेगा, आम पब्लिक को रिलीफ भी उससे मिलेगा।
एग्जैक्टली। हम्म जी जी।
तो इस पर काम हमें मेरा ख्याल है करना चाहिए। जी
अच्छा, थोड़ा सा ये कि अगर हम ऑप्शंस के ऊपर ही बात कर रहे हैं, टेक्सटाइल सेक्टर के अलावा हमारे पास लेदर गुड्स के हैं, हमारी फिफ्थ लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हम डेयरी के पॉइंट ऑफ व्यू से हैं, तो हमारे पास इस चीज़ के अंदर वैल्यू एडिशन आप क्या समझते हैं कि कुछ इस चीज़ पर, जैसे हमने देखा कि इंपोर्ट को थोड़ा कर्टेल किया गया, एक्सपोर्ट के नंबर्स बढ़ाए गए, और एक्सपोर्ट के लिए प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये इनिशिएटिव दिया है कि अगर आप फिफ्टी बिलियन डॉलर्स तक कर लें नेक्स्ट ईयर तो बड़ी एक सही हमारे पास ऑप्शंस आ जाएंगे।
जी जी बिल्कुल।
क्या समझते हैं कैसे इसको मज़ीद कर्टेल किया जाए कि इंपोर्ट को, क्या जो रॉ मटेरियल हमारे पास से इंपोर्ट हो जाता है, अब एक्सपोर्ट हो जाता है, उसको थोड़ा बैन किया जाए और सिर्फ रॉ मटेरियल ही इंपोर्ट किया जाए?
मेरा ख्याल है कि जो बाहर से हम रॉ मटेरियल मंगा मंगाते हैं ना, हमें उसकी मैन्युफैक्चरिंग पाकिस्तान में करनी चाहिए।
उसके हमें ऊपर हमें बेनिफिट देना चाहिए हमारी हुकूमत को कि मिसाल है कि फार्मास्यूटिकल के रॉ मटेरियल्स बाहर से इंपोर्ट होते हैं, उसकी पाकिस्तान में मैन्युफैक्चरिंग हो, वो अगले 25 साल के लिए इसको टैक्स की एग्जम्पशन दे दें कि ये पाकिस्तान में अगर ये वाला रॉ मटेरियल बनेगा, ठीक है।
हम्म। हम्म। इतनी सारी एग्जम्पशन हो जाएंगी तो फिर टैक्स कलेक्ट कैसे होगा?
नहीं देखिए, वो आपकी इंपोर्ट के ऊपर बोझ तो कम होगा ना, उस पर आप इंपोर्ट के ऊपर आपका बोझ कम हो जाएगा।
हाँ।
अगले वो आप सिर्फ इंपोर्ट रॉ मटेरियल पाकिस्तान में बना भी नहीं बना भी रहे होंगे, लोकल मार्केट को भी दे रहे होंगे और सरप्लस आप एक्सपोर्ट भी कर रहे होंगे, आपको हर जगह से बेनिफिट है।
हम्म। जैसे अभी हमने शुगर के साथ किया है।
नहीं, शुगर के साथ तो
शुगर तो देखें ना, अभी इन्होंने प्ली की, काफ़ी देर से मांगते रहे इजाज़त, उसके बाद फिर प्राइम मिनिस्टर साहब ने इजाज़त दी कि नहीं चलें अब अगर हमारे पास सरप्लस है तो ठीक है।
नहीं, अब शुगर शुगर के हवाले से चले, मैं शुगर के हवाले से आपको बता देता हूँ कि पिछ ये पिछले साल इस साल मार्च अप्रैल से आप सब हमारी शुगर सरप्लस हो गई थी, तकरीबन मिलियन जो है एक वन मिलियन टन जो है शुगर हमारी सरप्लस है, ठीक है।
जी जी जी। सरप्लस थी, एग्जैक्टली।
उस वक्त से पता था कि शुगर शुगर सरप्लस है। उस वक्त हमारी इंटरनेशनल मार्केट थी सात सौ पचास डॉलर, उस वक्त सात सौ पचास डॉलर थी। उस वक्त इन्होंने नहीं दी, करते करते ये पिछले डेढ़ दो महीने पहले इन्होंने डेढ़ लाख टन की इजाज़त दी। डेढ़ लाख टन वो जो चीनी थी वो तकरीबन छः सौ डॉलर में बिकी, एक सौ पचास डॉलर का रेवेन्यू हमारी सरकार को कम मिला।
अच्छा। हम्म।
उसके बाद फर्दर मोर उन्होंने एक लाख टन की और इजाज़त दी लास्ट वीक। तो अब इस वक्त जो इंटरनेशनल मार्केट है उस वक्त पाँच सौ सवा पाँच सौ डॉलर रेट है। अब ये देखें कि हमने साढ़े सात सौ डॉलर की प्राइस पे क्यों नहीं एक्सपोर्ट की। ये जो ढाई सौ डॉलर का हमें रेवेन्यू लॉस हुआ तो ये हमारे मुल्क की लॉस हुआ ना, ठीक है ना। उसके बावजूद हमारी शुगर अभी भी सरप्लस पड़ी है। आप इन्होंने जो है शुगर मिल्स को कहा था कि 140 आप एक्स मिल प्राइस अपनी कर्टेल करें। आज की डेट में शुगर की प्राइस एक सौ सत्ताईस रुपये है, शुगर मिल्स की प्राइस। अब तेरह रुपये किलो प्राइस भी नीचे चलेगी। दूसरा लॉस ये हुआ आपको ग्रोवर्स को पेमेंट नहीं होंगी टाइमली, फिर आप शुगर मिल्स चलाने में टाइम लेट होंगी।
हम्म।
तो ये टाइमली डिसीजंस सबसे पहले ज़रूरी है। हम टाइमली डिसीजंस करेंगे तो हमारा मुल्क आगे जाएगा। टाइम जो है वो सबसे बड़ा फैक्टर है, मैं ये समझता हूँ।
टाइम सबसे बड़ा फैक्टर है और टाइम को ही जो है मैनेज करने की ज़रूरत है। टाइमली डिसीजंस ले लिया जाए, वो इनिशिएटिव जो रिक्वायर्ड हैं तो उससे बेहतरी काफ़ी आ सकती है। आमिर वहीद साहब, एक तरफ हमारे पास टैक्स कलेक्शन के हवाले से काफ़ी ऑप्शंस मौजूद हैं। आईएमएफ ने हमें ये भी कहा है कि अब आपको एग्रीकल्चर जो सेक्टर है वो भी टैक्स टैक्स नेट में लाना है और साथ साथ हमें स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की तरफ से भी ये एक ऑप्शन है कि आपने एग्रीकल्चर सेक्टर को रिलीफ भी देना है फार्मर की तरफ से टैक्स, अगर हम बात करें कि उसके हवाले से, तो ये कैसे समझते हैं?
जी जी। देखें, इस पे हमें ना काफ़ी काम करने की ज़रूरत है। एक तो एग्रीकल्चर को आप थोड़े थोड़े टैक्स नेट में लाएँ, पाँच परसेंट इनिशियली पहले अगले एक दो साल के लिए फाइव परसेंट ले आएँ, फिर टेन परसेंट ले आएँ, फिर फिफ्टीन, उनको आस्ता आस्ता टैक्स नेट में लेके आएँ।
हम्म।
जब वो टैक्स देने के काबिल हो जाएंगे, वो अपने बिज़नेस की ग्रोथ कर लेंगे और फिर उनको वैल्यू, जैसे मैंने कहा कि उनको वैल्यू एडिशन की तरफ माइल करें, जब उसमें आएंगे तो फिर मेरा ख्याल वो टैक्स देने में उनको ज़्यादा आसानी होगी।
जी। हमें ज्वाइन किया है बरलास साहब ने, उनको वेलकम करते हैं। आप हैं chairman Pakistan Association of Exhibition Industry. अस्सलाम वालेकुम sir, welcome to the show.
सो बरलास साहब क्या समझते हैं कि एग्ज़िबिशन की बात हो रही है और बहुत सारी कोशिशें की गई कि चाइना से गल्फ़ कंट्रीज़ से तमाम जगह पे अपनी मार्केटिंग को थोड़ा पंप अप किया जाए। कैसे देखते हैं आप ये इनिशिएटिव?
मैम आपने बड़ा एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जिस पे बात करने के लिए आज बुलाया है। इस वक्त जो हालात हैं जैसे कि आमिर साहब ने भी आपको बताया हमें इस वक्त इंटरनेशनल मार्केटिंग और परसेप्शन को ठीक करने की ज़रूरत है। उसके लिए हमें डिफरेंट सेक्टर्स डिफरेंट रीजन्स को टैप करने की ज़रूरत है। अभी मुझे इत्तेफाक से चाइना भी मैं गया हुआ था और अभी रात ही को मैं पहुंचा हूँ यूके भी हमारी। हमारा काम ही यही है कि जी पाकिस्तान की परसेप्शन और मार्केटिंग कैसे की जाती है। दोनों जगह हमारी जगह दोनों शहरों में हमारे इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंसेस हुई हैं, लोगों को ब्रीफ किया है पाकिस्तान के बारे में, हालात के बारे में। और इस वक्त सर दस्त मैं समझता हूँ कि अगर डायरेक्ट हमारे पास इन्वेस्टमेंट उस तरह नहीं आ रही तो एटलीस्ट हमें पाकिस्तानी डायस्पोरा को इंगेज करने की ज़रूरत है। उनको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस देने की ज़रूरत है, थोड़ी सी उनकी नाराज़गियाँ सुनने की ज़रूरत है, वो दूर करने की ज़रूरत है। वो रेडी बैठे हैं, पाकिस्तान से प्यार करते हैं, पाकिस्तान की तरफ इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, लेकिन हमें थोड़ा सा ऐसे पॉजिटिव स्टेप्स लेने की ज़रूरत है कि हम उनको यहाँ अट्रैक्ट करें। और कहाँ वो डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट लाई जा सकती है, पहले वो उस जगह पर उनको लाया जा सकता है।
बिल्कुल बरलास साहब, मैं यहाँ आपको पॉज करूँगी। मैं शकील मुनीर साहब को प्रोग्राम में वेलकम करूँगी। आप फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं इस्लामाबाद चेंबर ऑफ कॉमर्स के, उन्होंने भी अभी हमें ज्वाइन किया है। जी कंप्लीट कीजिए।
तो मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छा इस वक्त मौका है। अभी मेरी भी आने से पहले भी एक दो दोस्तों से यही बात हो रही थी कि थोड़ा सा हालात हमारे कारोबारी लिहाज से इतने फेवरेबल नहीं है। अगर नहीं है तो एटलीस्ट हमें इस वक्त फ़ॉरेन ट्रेड की तरफ जाना होगा, फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट की तरफ जाना होगा और फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट डेफिनेटली हालात को देख के इन्वेस्ट करता है। लेकिन जहां हम उनको मोटिवेट कर सकते हैं तो हमें हर तरफ से डिफरेंट तरीक़ों से बाहर निकल के और ऐसी पॉलिसीज़ देनी होगी, ऐसी अट्रैक्शंस देनी होगी, ऐसे पैकेज देने होंगे जिसकी वजह से उनको हम यहाँ पर मोटिवेट करके ला सकते हैं। ये कोई ऐसी नामुमकिन चीज़ नहीं है।
जी
इससे पहले भी क्राइसिस बहुत आते रहे हैं, हमें सबको मिल के काम करने की ज़रूरत है इस वक्त ख़ास तौर पे।
बिल्कुल, और जब भी कोई परेशानी आए तो सबको मिलकर ही उसको सोल्यूशन की तरफ लेके जाना चाहिए। शकील साहब, आप क्या समझते हैं, आज हम बात कर रहे हैं पॉलिसी रेट के हवाले से, ख़ासकर जबकि इस वीक के आगाज़ से ये एंटिसिपेशन स्टार्ट हो गई है कि फ्राइडे के दिन पॉलिसी अनाउंसमेंट होगी और इस पॉलिसी अनाउंसमेंट में यकीनन कुछ ना कुछ कमी की जाएगी। कुछ लोगों का कहना है कि 150 बिप्स और कुछ कह रहे हैं कि 250 बिप्स करने चाहिए, ये जस्टिफाइड है क्योंकि आपकी इन्फ्लेशन जो है वो 9.5 परसेंट पर आ चुकी है और अब सिंगल डिजिट इन्फ्लेशन के अंदर इतना इंटरेस्ट रेट क्यों है?
जी बिल्कुल, इसमें सबसे पहले तो आपका शुक्रिया जी, आपने इनवाइट किया। I am sorry कि मैं ट्रैफिक में स्टक था जिस वजह से लेट हो गया।
बिल्कुल इस वक्त जो है वो जब इन्फ्लेशन रेट जो है नाइन पे आ चुका है तो फिर हमें ये चाहिए कि उसमें इसमें गवर्नमेंट को जो है इंटरेस्ट रेट को भी कम करना चाहिए। इसके ब, इसके बगैर तो इस वक्त आप देखें कि सर्वाइवल इतना ज़्यादा जब इंटरेस्ट रेट होगा इतना इतना ज़्यादा जब उस पर आप बैंक्स जो हैं प्रॉफिट ऑफर कर रहे होंगे तो ज़ाहिर बात है इन्वेस्टमेंट कैसे आएगी? और इन्वेस्टमेंट लोग तो बैंक में रखने को प्रेफर करेंगे और कभी भी वो बिज़नेस में जो है उसमें उसकी रेल पेल नहीं होगी।
उनको रिस्क फ्री जो है वो अमाउंट मिल रहा है।
रिस्क फ्री अमाउंट है और उसमें उसको उस लिहाज से वो वो कभी भी नहीं करेंगे। इसके लिए डेफिनेटली गवर्नमेंट को जो है कुछ मेजर्स लेने चाहिए ताकि ताकि इसको जब तक वो सिंगल डिजिट में नहीं लाएंगे इसमें आप देखें कि जितने भी डेवलप कंट्रीज़ हैं उनमें तो मतलब ये पाँच छः की उसके रेशो के ऊपर चल रहा है मतलब इतना कम उसका मार्क
फेड ने भी रेट कट किया है, अब तो तमाम ही जगह जो है वो एक ईजिंग की तरफ जा रहे हैं सब।
जी बिल्कुल उसमें देखें इस वक्त ज़रूरी इस चीज़ की इस चीज़ के कि बिज़नेस को आप कैसे फ्लरिश करेंगे कैसे एक्सपोर्ट बढ़ाएंगे इंडस्ट्री चलेगी तो एक्सपोर्ट बढ़ेंगी इंडस्ट्री नहीं चलेगी तो एक्सपोर्ट कैसे बढ़ेंगी? सबसे पहले बुनियादी चीज़ तो ये है। तो इस वक्त इंडस्ट्री बिल्कुल नहीं चल पा रही क्योंकि आप देखें इलेक्ट्रिसिटी आईपीपीज़ के हवाले से बात कई दफ़ा हो चुकी है और इंडस्ट्री को देखें जब तक इलेक्ट्रिसिटी में गवर्नमेंट रिलीफ नहीं देगी इंडस्ट्री नहीं चल पाएगी। इस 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 सिचुएशन में इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा सफ़र कर रही है कोई भी इंडस्ट्री ले लें वो सफ़र कर रही है और उसको जब तक मतलब है इसको गवर्नमेंट इसको एड्रेस नहीं करेगी ये चीज़ें कभी भी जो है उसमें इसमें बेहतरी नहीं आएगी। दूसरी मैं जो बात बड़ी ज़रूरी है देखिए ये मुल्क हम सब का है ये सिर्फ गवर्नमेंट का मुल्क नहीं है ये अपोजिशन का भी ये ये अपोजिशन का भी उतना ही है और आवाम का भी उतना ही है तो सब ने अपना अपना कंट्रीब्यूशन इसमें ज़रूर डालना है ताकि अब देखें पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जो है सबसे पहला बुनियादी बुनियादी रीज़न है।
कि या सारी गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। हाँ,
मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो है पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी को जो है वो कम होनी चाहिए।
होना चाहिए बिल्कुल। हाँ,
चारों प्रोविंसेस में डिफरेंट गवर्नमेंट्स हैं वो अपने आप को प्रूफ करें वो डिलीवर करें। चारों चारों प्रोविंसेस में उन्हें चाहिए कि वो डिलीवर करें।
काम के अपना काम करके दिखाएं।
हाँ अपना काम करके दिखाएं। काम की तरफ कोई तवज्जो नहीं दे रहा सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के ऊपर जोर रखा हुआ है। क्यों?
नहीं तो गवर्नमेंट के तो मेजर्स हैं और जब जब हम देख रहे हैं कोई ना कोई ऐसे काम किए जा रहे हैं, खासकर इनिशिएटिव्स की बात की जाए, बजट हमने देखा कितना एक हम कह सकते हैं एक्सट्रीमली आवाम का सोचा गया, सिर्फ उस मुतवस्सित तबके का सोचा गया जो कि काफ़ी बुरे हालात में रह रहे हैं, और ये भी सोचा गया कि इन्फ्लेशन को कैसे लाना है नीचे।
आखिर
थोड़ा सा मुश्किल था हम कह सकते हैं फिस्कल ईयर।
नहीं मैं मैं वही कह रहा हूँ ना कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी को भी कंट्रोल किया जाए। देखें ये चीज़ें जो हैं जब तक कंट्रोल नहीं होंगी सारे प्रोविंसेस अपना अपना रोल प्ले करें ना जहाँ जो जिसकी गवर्नमेंट है वो अपना रोल प्ले करे वो डिलीवर करे वो कर क्या रहे हैं हर एक को अपने अपने उसमें तो डेफिनेटली तभी मुल्क जो है वो अवाम की खिदमत ना कि अवाम को बिल्कुल इसमें जा।
हम्म अवाम की खिदमत करें ना कि अवाम को तंग करें। बिल्कुल बिल्कुल आपने सही कहा, जैसे कि हमने देखा अभी कल। मैं आमिर वहीद साहब आपसे ही पूछना चाहूँगी कि बिजनेसेस की बात हो रही है, हमारे जो साथी फेलोज़ हैं इन्होंने कहा कि एक ने कहा कि एग्जीबिशन प्रॉपरली होनी चाहिए, उन्होंने कहा कि हाँ होना चाहिए कि पॉलिसी रेट कम होना चाहिए। अब आपको ये फिस्कल ईयर जो स्टार्ट हुआ है इसमें चैलेंज क्या दिखाई देता है? क्योंकि थोड़ा सा अगर हम आज ही की एक ब्रेकिंग न्यूज़ देखें तो हम टैरिफ्स के हवाले से जो कंसर्न्स थे आईपीपीस के, वो अब थोड़ा सा शेड ऑफ होते हुए दिखाई दे रहे हैं।
देखिए जी, सबसे बड़ा कंसर्न तो इस वक्त है हमारी यूटिलिटी का, बिजली का। सबसे अब एक ठीक करेंसी का, जी बिल्कुल ठीक है।
और लास्ट ईयर क्या कंसर्न था? करेंसी का। आपको याद होगा कि वो स्टेगनेंट की गई है।
अभी आप मैं ये समझ लें कि एक जो घरेलू सारिफ है ना, उसका भी बिजली का बिल आप एक छोटा सा भी, एक दो बच्चों की फैमिली पचास हज़ार से कम बिल नहीं होगा। तो इसी तरह बढ़ते बढ़ते लोगों के पाँच पाँच छः छः लाख रुपए के घरों के बिल आ रहे हैं। बिजनेसेस के तो एक तरफ आप अलहदा से छोड़ देना, तो ये चीज़ है, ये जितनी जितनी ठीक है इस्तेमाल में उसके हमारी, क्योंकि इंडस्ट्री बंद है, इंडस्ट्री बंद होने की वजह से यूटिलिटी भी कम हो रही है और आईपीपी को हम पे करते जा रहे हैं, उनको कैपेसिटी चार्जेस हमने पे करने हैं, चाहे वो बिजली बनाएं या ना बनाएं।
और जितनी इस्तेमाल में कमी आ रही है उतनी महंगी होती जा रही है बिजली।
अब वो ठीक है ना, अब इस पर वो आज ही हम ये खबर सुन रहे थे कि जी शायद उनके साथ निगोशिएशन होना शुरू हो गई।
एग्जैक्टली, और इसी के ऊपर निगोशिएट जी
देखिए निगोशिएशंस होगी, मैं ये समझता हूँ तो भी हमारा मुल्क आगे जाएगा, अदरवाइज़ हम जो है ना हम तरक्की करना इस वजह से मुमकिन नहीं होगा।
नेगोशिएशंस एग्जैक्टली होंगी, हाँ
यूटिलिटीज़ को हमें नीचे लाना पड़ेगा, बाय ऑल मीन्स लाना पड़ेगा, मैं ये समझता हूँ।
निगोशिएशंस एग्जैक्टली होंगी और 24 पॉइंट्स तैयार किए गए हैं। कल मैं उसके ऊपर डिटेल भी बात करूंगी, लेकिन मैं अभी चाहती हूं कि मैं बरलास साहब से पूछूं, सर आप ये बताइए कि हम एग्जीबिशन का जो जॉनरा अपनाते हैं, आजकल पॉइंट ऑफ व्यू चेंज हो गया है। इंटरनेशनली हम देखते हैं कि अगर किसी को कोई प्रोडक्ट लॉन्च करनी है तो वो उसकी लॉन्चिंग और उसकी जो एक मार्केटिंग है वो अपने प्रोडक्ट को दिखा के करते हैं, और फिर उसके बाद वो लोगों को अगर फूड की है तो वो उसे टेस्ट करवा के, और अगर वो किसी ऐसी मशीनरी की है तो उसे यूज़ करवा के, वो किसी न किसी तरीके से आपको बताते हैं कि हमारी प्रोडक्ट में ये ये फीचर्स हैं। लेकिन उसके लिए वो आपको डायरेक्ट दुकान पे नहीं देते, बल्कि आपको एक एग्जीबिशन करके बड़ा सा और एक बम्पर लॉन्च करके और बताते हैं कि हाँ भाई ये एक हैंग ऑन हुआ है। तो क्या लगता है बरलास साहब कि हमारे पास जो ऑप्शंस हैं या हमारे पास जो मार्केटिंग जॉनरा है वो अब चेंज होना चाहिए? हम आहिस्ता आहिस्ता तो इस पे आ रहे हैं।
ये मार्केटिंग के लिहाज से एग्जीबिशन एक बहुत ही अहम टूल है, ठीक है। मैं ज़्यादातर इंटरनेशनल इवेंट्स कर रहा हूँ और बड़ा डायरेक्ट इन्वेस्टर्स और एक्सपोर्टर्स को लिंकेजेस फराहम करते हैं। आप जितने मर्ज़ी कंपेन चलाएं, जितने मर्ज़ी इश्तिहारात दें, उनसे डेफिनेटली एक बूस्ट तो मिलता है ब्रांड को, लेकिन सेल जनरेट तभी होती है जब आपके सामने डायरेक्ट बायर्स और सेलर्स जब मिलते हैं आपस में, और जब बायर आपको डायरेक्ट मैन्युफैक्चरर से जब मुलाकात होती है तो आपको अपने प्रोडक्ट को मॉडिफाई करने का मौका मिलता है, उसके कमेंट से आपको पता लगता है मैं बहुत अच्छा भी बना रहा हूँ लेकिन कस्टमर की रिक्वायरमेंट को पूरा नहीं कर पा रहा, तो उसके कमेंट्स मुझे बताएंगे कि मेरी प्रोडक्ट में फॉल्ट्स क्या था।
हम्म।
सेकेंडली अब एग्जीबिशंस का भी ट्रेंड चेंज हो चुका है। मुझे भी अल्हम्दुलिल्लाह इसी फील्ड के अंदर बयालीस साल हो चुके हैं। बड़े ट्रेंड चेंज करते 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 अब हम बहुत स्मार्ट सॉल्यूशंस की तरफ चले गए हैं। अभी हम नेक्स्ट जद्दा की तरफ अगर जा रहे हैं तो अब हम इतने स्पेसिफिक हो गए हैं कि मेरे जो मेरे डेलीगेट जो जाते हैं उनको इतनी अपॉइंटमेंट सेटल करके दे देते हैं कि जी उसको 11 बजे किसने मिलना है, 10 बजे किसने मिलना है, उसकी कैपेसिटी क्या है। एक्चुअली इससे पहले जब इवेंट्स हम किया करते थे या हमारे और भी साथी कोलीग्स या गवर्नमेंट करते थे, वो सेक्टर सिर्फ मैच करते थे, हम कैपेसिटी मैच नहीं करते दोनों की।
राइट
यहाँ से जाने वाला जो है उसकी कैपेसिटी क्या है या और क्या उसका जो वहाँ बैठा हुआ है काउंटर पार्ट वो उसकी कैपेसिटी मैच कर रही है, या यहाँ से बहुत बड़ा हम आ, कोई इंडस्ट्रीज ले गए हैं वहाँ उसी सेक्टर का लेकर एक बेचारा छोटा सा दुकानदार बैठा है, वो दोनों का मैच नहीं है।
हम्म।
ठीक है शायद सेक्टर मैच कर गया लेकिन कैपेसिटी मैच नहीं कर रही। तो आपको हर चीज़ साथ मैच करनी होती है, उनकी ज़रूरतें भी मैच करनी होती हैं, उनकी कैपेसिटी मैच करनी होती है। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, जाने से पहले जितने भी हमारे साथ डेलीगेट्स या जो मैन्युफैक्चरर्स या जो भी सर्विसेज प्रोवाइडर जो जा रहे होते हैं, उनकी पहले से ही उनकी लीड जनरेट करके इवेंट से पहले उनको हम ट्रांसफ़र कर देते हैं कि आप वहाँ के बायर्स के साथ, इन्वेस्टर्स के साथ जाने से पहले आपका एक, एक इंट्रोडक्शन होना चाहिए, दोनों की ज़रूरतें एक पॉइंट पे हों, ताकि जब हम एग्जीबिशन में जाएं तो वो दिन आपका स्टार्टिंग डे ना होना चाहिए, वो कंक्लूडिंग डे होना चाहिए।
जी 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 exactly.
So we have changed all this methods और बहुत एडवांस और इस चीज़ के ऊपर हम काम कर रहे हैं, तो मुझे तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिल रहे हैं।
ताकि अपने मुल्क के लिए भी कुछ ऐसा एक्सपोर्ट के अंदर कुछ नए एवेन्यूज खोल सकें।
एग्जैक्टली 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 अब देखिए
अफ्रीका बहुत बड़ी मार्केट है हमारी एक्सपोर्ट।
अफ्रीकन मार्केट में क्यों वैक्यूम नहीं होता?
जी, मैं मैं अभी आप नहीं नहीं मैं आपको उस पर
क्या बैंक्स के एलसीज का इश्यूज आते हैं? क्या क्या इश्यूज आते हैं?
नहीं, उसमें असल में दूसरे हमारे मुल्क उन्होंने काफ़ी ज़्यादा उनकी डोमिनेशन है उस पर, उनकी बिफोर असल में बिफोर टाइम वो जगह पे पहुंच जाते हैं।
बताता हूँ जी। एक्चुअली
हम जब वो कहते हैं मार्केट बिल्कुल हमें बिल्कुल पीनट वाला हमें मिलता है, बाकी वो पूरा चंक वो ले चुके होते हैं ऑलरेडी।
बड़ा सा वैसा ही है।
जी नहीं, मैं बिल्कुल आमिर साहब सही फरमा रहे हैं कि एक्चुअली जब हमारा कोई नया नया कोई स्टार्टअप ट्रेडर या मैन्युफैक्चरर आता है, वो सिर्फ यूरोप और अमेरिका को देख रहा होता है। हम उनको कहते हैं कि ठीक है, जो कर सकता है डेफिनेटली करे, लेकिन उनके स्टैंडर्ड को मीट करने के लिए शायद मेरी इंडस्ट्री का टेन परसेंट भी उनके स्टैंडर्ड को मीट नहीं कर रहा। हम क्यों नहीं अफ्रीका की तरफ जा रहे, क्यों नहीं हम सेंट्रल एशिया की तरफ जा रहे या सार्क रीजन में क्यों नहीं कर रहे? हमें रीजनल ट्रेड को प्रमोट करने की ज़रूरत है। जब भी कोई सेक्टर डेवलप होता है, रीजन डेवलप होता है, वो पूरा एक आस पास जितने ममालिक होते हैं वो इकट्ठा ग्रो करते हैं, कभी उस रीजन से एक मुल्क अलहदा डेवलप नहीं होता।
जी एग्जैक्टली. इंडिविजुअल नहीं कर सकता हाँ।
तो हमने तो रीजन में अपनी तवज्जो दी ही नहीं है, हमें रीजन पे तवज्जो देने की ज़रूरत है। पड़ोसी ममालिक के साथ इस तरह का माहौल हो कि आपस में मिल के अब इंडिया, अब मैं कोट करना पड़ेगा, इंडिया और चाइना के इतने अच्छे मरासिम नहीं हैं, लेकिन उनका उनके बावजूद उनकी एक्सपोर्ट और ट्रेड इसलिए बढ़ रही है कि उन्होंने आपस में सेक्टर्स डिवाइड कर दिए कि इस सेक्टर को इंटरनेशनल मार्केट में मैं टच नहीं करूं और दूसरा उसको हमें स्पेसिफिक होने की ज़रूरत है।
उसके बावजूद they are doing business. हाँ, राइट राइट राइट। मैं मैं शकील साहब से पूछूंगी। शकील साहब, हमें स्पेसिफिक होने की ज़रूरत है। अब हमें तमाम रिलेशन रखने हैं, लेकिन वो बिजनेस रिलेशन होने चाहिए। हमें बात करनी है, हमें आइसोलेशन की तरफ नहीं जाना है, हमें बिजनेसेस की तरफ जाना है, सबसे मिलना है और सबसे बिजनेस करना है।
बिल्कुल ऐसे बिल्कुल ऐसे ही।
तो क्या हमारे पास ऑप्शन है?
देखिए, उसमें ऑप्शन फिर वही आएगी ना कि हमें अपनी एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना होगा। बेसिक फर्स्ट ऑप्शन तो ये है कि हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़े।
हम्म
अब एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए जो मेजर्स हैं वो लेने चाहिए हमें, गवर्नमेंट को जो भी उसमें देखा जाए कि कौन कौन सी एक्सपोर्ट ओरिएंटेड जो भी इंडस्ट्रीज़ हैं उनको उनको फोकस किया जाए, उनको फैसिलिटेट किया जाए, उनको जो मशीन इक्विपमेंट्स जो जो उनकी रिक्वायरमेंट है उसके लिए कुछ टैक्स फ्री उनको मशीन इक्विपमेंट जो है वो इंपोर्ट करने की परमिशन दी जाए ताकि वो इजीली यहाँ पे प्लांट्स जो हैं वो इंस्टॉल कर सकें और उसके बाद हमारी प्रोडक्ट्स जो हैं वो मार्केट में जा सकें।
जी जी जी। जी,
हम आप देखें नताशा, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के पास कैपेसिटी है, पाकिस्तान के पास जो क्वालिटी हम दे सकते हैं हमारे पड़ोसी मुल्क हम उससे बहुत बेहतर दे सकते हैं, बहुत बेहतर दे सकते हैं।
बहुत बेहतर दे सकते हैं, बिल्कुल।
हमारे पास हर चीज़, हर प्रोडक्ट में वैरायटी है, हमारे पास स्किल्स हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमें थोड़ा सा उसमें गवर्नमेंट को चाहिए कि उसको एनकरेज करे जब पोटेंशियल।
पोटेंशियल इतना है इस कौम के अंदर, अगर आप स्पोर्ट में आ जाएं और बॉल बनाएं तो वो वर्ल्ड कप में भी इस्तेमाल होती है। You know that के हम बात कर रहे हैं स्पोर्ट्स सेक्टर की, कितना पोटेंशियल है पाकिस्तान में। Well, thank you so much Aamir Waheed साहब, इलियास साहब एंड शकील साहब, आप लोगों ने ज्वाइन किया प्रोग्राम में, प्रोग्राम का हिस्सा बने और तशरीफ़ लाए। आज के दिन हमने डिटेल डिस्कशन किया अबाउट एग्जीबिशन सेक्टर और ख़ासकर हम बात करेंगे जो एक ये वीक स्टार्ट हुआ है और एक एक्साइटमेंट देखी जा रही है कि यकीनन फ्राइडे को कुछ ना कुछ डिडक्शन होगा पॉलिसी रेट के अंदर और कुछ ना कुछ कमी देखी जाएगी। That's it, इसी नोट पर प्रोग्राम को वाइंड अप करेंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।